मद्धे विदान सभाँ पिछले दस साल से भारतिय जनता पार्टी के विदायक मद्धे शेत्र में रहें और दोनों बार भारतिय जनता पार्टी के विदायकों के जीतने के बाद भी मद्धे शेत्र जो है आज विकास की रहा तलाश रहा है कि विकास कोसो दूर इस राजधानी में उद्विधान सा बाते है पानी की बहुत समस्या है ट्राफिक की बहुत समस्या है लोगों के राशन कार्ड नहीं बन रहे है महेंगी बिजली मिल रही है सडके खराब है लोग स्कूल और कॉलेज के लिए खास तोर पे उस शेतर में परेशान है आज 10 साल में भारतिय जनता पार्टी के विधायक एक स्कूल नया नहीं बना पाए उस शेतर में एक नया अस्पताल नहीं बना पाए लोगों को स्वास्त की दरूट होती है तो उनको हमीदिया उत्तर विधान साबा में जाना पड़ता है और 1250 होस्पिटिल दक्षिर पश्चिम विधान साबा में जाना पड़ता है एक अध़ होस्पिटिल हमाई विधायक आज तक भारतिय जनता पार्टी के महाना नहीं दे पाए है और मैं एक बात बताना चाहता हूं मैं यह मानता हूं कि कॉंग्रेस ने आरिफ मसूद साहब को टिकेट महां से दिया है अभी उनकी खुद की लड़ाई यह बहुत चल रही है पहले कॉंग्रेस जनता के लड़ाई तो बाद में लड़ी जाएगी अभी तक ऐसा लग रहा था लग रहा है कि सिर्फ आरिफ मसूद सिर्फ मुसल्मानों के लिए ही चुनाव लड़ते हैं क्या देखिए यह तो जग दाहिर है मैं जब इस विधान सभा में पिछले चार महीने से लगा तार जब मुझे टिकेट मिला चार महीने पहले मैं घूमता रहा तो मुझे तो बड़ी विच्छ थे चीज़ देखने में राजदानी में आई कि वहां तो वोट ठी हिंदू मुसल्मान के नाम पर मांगा जाता है सुरेन ना सिंग जी नए भोपाल में जाते हैं नया जो मद्दे भोपाले उन शेतरों में घूमते हैं तो वह जाके वो हिंदू हुए जाते है आरिफ हकील साब पराने भोपाल में गुमते रहते हैं वो आपन मुसल्मान है मुसल्मान को चुनो तुमारा भाई हूं तुमारा अपना हूं जG जगा जगा पफ़लिक मुझे एबैब बात बताती है और मैं काम के इस्तितिती थी बहुत खराब है अक्सर मैंने एक बास सुनी है कि पुराने भोपाल में काम नहीं होता है नहीं भोपाल में बहुत काम होता है लेकिन इस विदान सबह में दुल्टा है पुराने भोपाल का तो पूछो नहीं या तो नहीं में भी काम नहीं किया चलो पुराने में तो नहीं कर रहे है कि एक वर्ग विशेश रह रहा है जो हमेशा भारतीय जन्ता पार्टी कहती रहती है कि जिस शेत में मुसल्मान बहूल हैं मुसल्मान जादा हैं तो हमेशा कहती रहती है कि वो मुसल्मान शेत रहे बारतिय जंता पार्टी पे भेदबाव के भी आरोप लगते हैं लेकिन या तो नए भुपाल में ही कुछ नहीं किया है इनोंने पाल नए भुपाल में लगती है टेंकर से सप्लाई होती है आज राजधानी में शिवराज सिंख जी के बंग्ले से कितना दूर ले söz incubuesday के बंग्ले से कितना दूर है शापुरा शापुरा में आप चले ये कैसे शेत्र का विकास होगा चलिए हम यदि फराज खान साहब आते हैं मद्दे विदान सभा से तो क्या करवाएंगे देखिए मैंने सबसे पहले जो जनता से वादे की है मैं पिल्ले चार महीने से डोर टू डोर पूरी मद्दे विदान सभा में चला रहा हूं चार महीने में दो लाख लोगों से मैं मद्दे विदान सभा में मिल चुका हूं फेस टू फेस बात कर चुका हूं गर जा चुका हूं बात ये सामने आई जनता ना कॉंगरेस से खुश है ना भाज़्पा से खुश है और सबसे बड़ी बात पिछले दस साल से ये जो तो जनता परिवर्तन करने को तयार है यह बात तो सही है कि आमादमी पार्टी ना हिंदू मुसल्मान ऐसी कोई राजनिती नहीं करती है बिल्कुल मुद्दो की राजनिती करती है यह बहुत अच्छी बात है मैं यह जानता हूँ कि मैं जब भी जनता के बीच में जाता हूँ तो जनता मुझसे कहती है बस आप हमारे पानी का प्रबंद कर दो हमारे बच्चों के लिए सस्ती शिक्षा और अच्छे स्कूल बनवा दो अच्छी सड़के बनवा दो हमारे घर घर में बेरोजगार युव सब जानते हैं कि अरविन केजरी वाल ने बहुत शांदर काम किया है और लोग कहते हैं कि अरविन केजरी वाल ने जैसा स्कूल जैसी शिक्षा के जो बुनियाद महां खड़ी करिये अच्छे स्कूल खड़े करें अच्छे अस्पताल बनाएं और लोग ये भी कहते हैं कि प्रदेश तो छोड़ो राजधानी में भी एक अच्छा स्कूल नहीं बना पाई एक अच्छा अस्पताल नहीं बना पाई उल्टा मैं जंता के बीच में जाता हूं पुराना बोपाल का जो मद्देशेत्र है गेश पूड़ी जंता है मौफजा नहीं मिला है बोपाल मैमोरि जो है वो बंद होने की का गार पर है और इसलिए क्योंकि प्रदेश सरकार उदाथी नहीं है उन्हें मालू में यह हमारा वोड बेंग नहीं नहीं है तो यह तो स्वास्त मंत्री जी बताएंगे किन से दवाएं खरीद रहे हैं रिष्टेदार हैं परीचित हैं कि मानक के आदार पर दवाएं खरीदी नहीं जा रही हैं लगातार पिछले चार साल से मीडिया में आता रहा है अकबारों में बढ़ते रहे हैं कि मानक के आदारों पर दवाएं नहीं खरीदी जा रही हैं तो तो medical पे मिलती है और चौडी-छोडी हल्की दवाई हैं जो से कोई असर ही नहीं करते हो दवाई हम देखी है मैं तो YOU आपको बताऊं मद्य पृदेश के uspitasal वे तो जो दवा मिलती है वो चूरान है खा लोкоी असर नहीं होना चौक पाउडर है इसके अलावा वो कुछ नहीं है यदि हमाई सरकार आती तो क्या स्वास्त के परती कुछ अच्छा काम किया जाएगा देखे निश्चित इसलिए क्योंकि दिल्ली में अर्विन केजरी वाल ने शांदार अस्पताल बना है आप दिल्ली कभी जाईए मैं तो हमेशा लोगों से कहता हूँ कि एक बार जाके दिल्ली के इस्पताल देखिए कि पांस रुपे की परची कटाने में कितना लाजवा विलाज होता है नए एक्यूपमेंट्स हैं एमराई जैसी जो महंगी आपकी सुविदाएं हैं जो जाचें हैं वो मुफ् आई कि आवशकता तो हर डॉक्टर लिक के दे देता है बारह हजार रुपे दस हजार गरीब परिवार को जुटाने में हालत कराब हो जाती है जो सुवास्त है वो सरकार के आधिपत्ते में होना चाहिए आज मुद्दे प्रदेश में वेपार चल रहा है सुवात के नाम प लेवल पर यह उम्मीद है आप मादमें पार्टी से चुक्रिया दन्यवाद मैं शचांग मालवी क्राइम न्यूस से